Hello Students, I am your Maths Teacher from Gurukul Academy Vambora. Today we are going to start Exercise 4.4. We have done Exercise 4.3, जिसके अंदर हमने जब तीन साइड और एक एंगल गिवन हो, तो कैसे construction किया जाएगा quadrilateral का, वो सीखा था. इस exercise के अंदर हम quadrilateral का construction सीखेंगे, जब हमें तीन साइड और दो एंगल गिवन हो. लास्ट exercise के अंदर हमें एक एंगल गिवन था, इस exercise के अंदर हमें एक की जग़ दो एंगल गिवन है. So, let's learn how to construct it. Question No.1 of Exercise 4.4, construct a quadrilateral ABCD in which AB is equals to 3.6 cm, BC is equals to 5.5 cm, CD is equals to 5 cm, एंगल B is equals to 125 degree, and एंगल C equals to 80 degree. मतलब इसमें हमें तीन साइड गिवन हैं, और दो एंगल गिवन हैं, एंगल B और एंगल C, एंगल B की वैल्यू है 125 डिग्री और एंगल C की वैल्यू है 80 डिग्री. सबसे पहले हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम एक रफ स्केच बना देंगे, जब भी हम इस तरह के एंगल का कंस्ट्रक्ट करेंगे, जिसमें हमें दो एंगल गिवन हो, तो हम जो दोनों एंगल है, वो वाली लाइन सेग्मेंट को बेस लेंगे, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे? हमारी जो हमें एंगल गिवन है B और C, तो हम एंगल B और C को बेस लेंगे, एंगल B हमें गिवन है 125 डिग्री, एंगल B हमें गिवन है 125 डिग्री, और एंगल C हमें गिवन है 80 डिग्री, अब हम हमारे जो अलग-अलग मेशरमेंट से उनको लिख लेंगे, यहाँ पर B है तो इस जगह पर पॉइंट A आएगा और इस जगह पर पॉइंट D आएगा हमें measurement गिवन है AB गिवन है 3.6 cm तो यह वाली line हो जाएगी 3.6 cm CD हमें गिवन है 5 cm और BC हमें गिवन है 5.5 cm यह 4th side हमें गिवन नहीं है तो हमें 3 sides और 2 angle गिवन है अब हम इसका construction करेंगे तो उसके लिए हम सबसे पहले हमारा जो base है BC उसको draw करेंगे BC की length हमें किवन है 5.5 cm तो 5.5 cm की हमें एक line segment construct करेंगे सबसे पहले यह हमने 5.5 cm की line बना दी है जिसका नाम हमने दिया है BC अब हम point B पर angle 125 degree construct करेंगे हम D की head से इसको construct करेंगे इस तरह से इसको रख लेंगे line segment BC पर और हम देखेंगे कि 125 जो है वो यह है 120 और इसके जो pass वाला यह point होता यह है 125 इस जगह पर एक point mark कर देंगे और इस point को हम B से join कर लेंगे इस point को इस तरह से B से join कर लेंगे और इस line को हम name दे देंगे BX यह वाली जो हमाई line उसको हमने name दे दिया BX अब आप इस rough sketch मा अगर देखोगे तो हमारा यह जो AB line segment है इसकी length हमें given है 3.6 cm तो अब हम compass से 3.6 cm open करेंगे यह 3.5 है उसके just pass वाला point 3.6 है 3.6 cm की एक compass open करेंगे और B को center point रखते हुए BX line पर एक आग कट करेंगे यह जो यह आग जिस जगह पर BX को कट करेंगी वो है हमारा point A अब हम next हमारा जो point बचा है point D उसका construct करेंगे तो सबसे पहले C पर हमें जो angle given है वो है 80 degree फिर से हम D की help से 80 degree construct करेंगे BC line segment को coincide करते हुए हम हमारा D इस तरह से place करेंगे और line इस तरफ से है तो यह उपर वाला जो दे रखा है 0 से start होता हुआ यह वाला देखेंगे हम 80 degree इस जगह पर आ रहा है इस point को mark करके इसे हम C से join कर लेंगे इस point को ताकि हमारा जो angle C है वो बन जाएगा 80 degree और इसको हम name दे देंगे Y उदर हमने X में दे रिखा था इदर हमने Y लिख लिख लिए है यह वाला angle था हमारा 125 degree और यह वाला angle हमारा construct हो गया है 80 degree अब हम देखेंगे कि C से D point का जो distance given है वो है 5 cm तो 5 cm compass हम open करेंगे इस तरह से 5 cm compass open करेंगे और C को center रखते हुए इस line C y पर एक आग कट करेंगे 5 cm रेडियस की यह जो point हमें मिला है C y पर जिस जगह इस आग को कट किया है वो point है हमारा point D अब हम इस A D point को join कर लेंगे इस तरह से हमने हमारा जो quadrilateral A B सीरी था उसको construct कर लिया इसके जो given side थे वो हम लिख लेंगे यह वाली side थी 5.5 cm यह 35 cm और यह वाली side थी 3.6 cm फोर्थ side हमें given नहीं थी तो उसके लिए हमने यह दोनों point आपस में join कर लिये इस तरह से construction करने के बाद फिर हम इसके steps of construction लिखेंगे 1st step draw a line segment BC is equals to 5.5 cm 2nd step at point B of BC construct angle CBX equals to 125 degree and cut AB is equals to 3.6 cm from BX 3rd step at point C of BC construct angle BCY equals to 80 degree and cut CD equals to 5 cm from CY 4th step join AD hence ABCD is the required quadrilateral जिस तरह से जो जो step follow करके हमने इसका construction किया था उनी को हमने लिख लिया है point wise now we are going to see question number 2 question number 2 construct a quadrilateral ABCD given AB is equals to 5.1 cm AD is equal to 4 cm BC is equals to 2.5 cm angle A is 60 degree and angle B is 85 degree इसका rough sketch draw कर लेते हैं हम सब से पहले हमें 2 angle given है A और B तो हम इस AB side को ही base लेंगे A हमें given है 60 degree यह angle A हमने mark कर दिया 60 degree और angle B हमें given है 85 degree यह हमने mark कर लिया 85 degree अब हमें जो different sides given है इसकी AB हमें given है 5.1 cm AD हमें given है 4 cm BC given है 2.5 cm तो हमें 3 side और 2 angles given है इसका construction करेंगे हम तो सब से पहले base draw करेंगे हमारा base AB है 5.1 cm तो हम 5.1 cm की line segment draw करेंगे सब से पहले यह है 0.5.1 AB line segment draw करी हमने 5.1 cm की अब हम पहले angle B construct करने वाले हैं angle B हमें given है 85 degree 85 degree को हमें D से ही construct करना पढ़ेगा इस तरह से हम इसको इस line segment के उपर place करेंगे कि इसकी जो last वाली line है वो हमारी जो line segment अपने draw करी है उससे coincide करे और अब हम 85 degree mark कर लेंगे हमारी line segment इस तरफ है तो हम यह उपर वाला marking देखेंगे यह 85 वर दूज़ी वाला point होगा 80 और 90 के बीच वाला 85 होगा यह जो यह point है इसको हम point B से join कर लेंगे और इस line segment को हम नाम दे देंगे X फिर हमें given है कि B और C की length 2.5 cm तो हम compass को 2.5 cm open करेंगे यह हमने compass को 2.5 cm open कर लिया है B को center point रखते हुए हम एक arc cut करेंगे 2.5 radius की जो की B X को cut करेंगी तो यह जो point है यह है point C हमारे quarter-leateral का अब हम angle A construct करेंगे angle A 60 degree है तो इसको हम compass की help से construct कर सकते हैं इसके लिए हमें D की requirement नहीं है एक semi circle बनाएंगे फिर हम जिस जगह पर इस semi circle हमारी line segment को intersect कर रहा है उसको center रखते हुए एक arc cut करेंगे तो यह जो arc first हमने cut करी है वो 60 degree की arc है हम इसको point A से join कर लेंगे इस तरह से हमने इसको point A से join कर लिया है और इसको हमने name दे दिया है पहले वाला X सा तो इसको हमने Y name दे दिया है angle A construct हो गया हमारा 60 degree का अब A से D की जो length है वो है 4 cm तो हम 4 cm compass को open करेंगे 4 cm open करने के बाद A को center point रखते हुए A Y line पर एक arc cut करेंगे 4 cm की यह जिस जगह पर ही arc cut होगी वो है हमारा point D अब हम C और D point को अपस में join कर लेंगे तो यह हमारा required quadrilateral है इसकी sides जो given है वो हम लिख लेंगे अब हम इसके steps of construction लिखेंगे first question में आपको जो steps of construction लिखे थे वो थोड़े different थे इस तरीके से दोनों ही तरीके सही है जो तरीका आपको better लगे steps लिखने का आप उसको follow कर सकते हैं first step draw AB is equals to 5.1 cm second step make angle ABX equals to 85 degree यह वाला angle है 85 degree third step with BS center and radius 2.5 cm draw arc to cut BX at C fourth step make angle BAY equals to 60 degree fifth step with A as center and radius 4 cm draw another arc to cut AY at D sixth step join CT hence ABCD is the required quadrilateral next question question number 3 construct a quadrilateral ABCD given AB is equals to 7.5 cm BC is equals to 7 cm CD is equals to 5.4 cm angle B is 120 degree and angle C is 80 degree हमें इसके अंदर angle B और angle C given है तो हम B और C को ही इसका base लेंगे angle B हमें गिवन है 120 degree और angle C हमें गिवन है 80 degree अब हमें इसकी जो sides given है सबसे पहली side हमें गिवन है AB तो ये वाला जो point होगा इस तरफ A आएगा तो ये वाली side है 7.5 cm BC side हमारी 7 cm और CD जो side है वो है हमारी 5.4 cm ये हमने हमारा rough sketch बना दिया है अब हम car quadrilateral का construct करेंगे सबसे पहले हम BC का construction करेंगे BC line segment ड्रॉ करेंगे जिसकी length है 7 cm तो हम 7 cm की एक line ड्रॉ कर लेंगे ये हमने BC line segment ड्रॉ किया है जिसकी length है 7 cm अब हम B point पर angle construct करेंगे 120 degree लास्ट क्लासेस में आपने learn किया है सीखा है कि 120 degree का angle हम compass की help से construct कर सकता है semi circle ड्रॉ करेंगे B point पर उसके बाद जिस जगा पर ये line segment को intersect करेंगा वहाँ पर से हम एक आग कट करेंगे ये वाली आग होगी 60 degree की और इसी आग पर needle प्लेस करके हम एक और आग कट करेंगे इसी semi circle पर और ये जो second point होगा ये होगा 120 degree का तो हम इसको B point से join कर लेंगे इस line segment को हमने name दे दिया है X अब हमें given है कि 7 A और B की जो length है वो 7.5 cm है तो हम compass को 7.5 cm ओपन करेंगे अब हम B को center point रखते हुए B X पर 7.5 cm की आग कट करेंगे तो जिस point पर ये B X को cut करेंगे 7.5 cm के लिए वो point होगा point A अब हम angle C construct करेंगे angle C हमें given है 80 degree इसका construction compass से possible नहीं है तो इसका construction हम D की help से करेंगे point C पर हमें construct करना है 80 degree ये line इस तरह से coincide हो गई तो angle D 80 degree ये है point 80 तो यहाँ पर 80 degree आएगा इसको हम C से join कर लेंगे और इसे name दे देंगे Y C से point D की जो length given है वो है 5.4 cm तो हम compass को 5.4 cm open करेंगे इस तरह से 5.4 cm open करा हमने इसको और C को center point रखते हुए C Y पर 5.4 cm radius की एक arc cut करेंगे जिस point पर ये C Y को cut करेंगे वो point होगा point D अब हम point A को D से join कर लेंगे हम AD को join कर लेंगे इस तरह से तो हमारा construction हो गया है इसका complete measurements जो given है वो हम लिख लेंगे और ये वाली side हमें given थी 7.5 cm next हमे steps of construction लिखने होते है first step draw a line segment BC is equals to 7 cm second step at point B of BC construct angle CBX equals to 120 degree and cut AB is equals to 7.5 cm from BX third step at point C of BC construct angle BCY equals to 80 degree and cut CD equals to 5.4 cm from CY fourth step join AD hence ABCD is the required quadrilateral double झाल झाल